एक व्यक्ति इसा के पास आकर बोला, गुरुवर, अनन्त जीवन प्राप्त करने के लिए मैं कौन सा भला कारे करूँ? इसा ने उत्तर दिया, भले के विशय में मुझसे क्यों पूछते हो? एक ही तो भला है, यदि तुम जीवन में प्रवेश करना चाहते हो, तो आज्याओं का पालन करूँ, उसने पूछा कौन से आज्याएं? इसा ने कहा, हत्या मत करो, व्यभिचार मत करो, चोरी मत करो, जूठी गवाई मत दो, अपने माता पिता का आदर करो, और अपने पलोसी को अपने समान प्यार करो. नवयुवक ने उन से कहा, मैंने इन सब का पालन किया है, मुझ में किस बात की कमी है? इसा ने उसे उत्तर दिया, यदि तुम पून होना चाहते हो, तो जाओ, अपनी सारी संपत्ती बेचकर गरीबों को दे दो, और स्वर्ग में तुम्हारे लिए पून जी रखी रहेगी तब आकर मेरा अनुसरन करो, यह सुनकर वह नवयुवक बहुत उदास होकर चला गया, क्योंकि वह बहुत धनी था